यदा यदा ही धर्मस्य गला निर्भवति भारत अभ्युद्धानम धर्मस्य तदात्मानं स्रिजान्यः परित्राणाय साधुना विनाशायच दुष्कृताण धर्मसंस्था बनार्थाय संभवामि युगे युगे ये दिल्ली का लाल किला है कई सौ साल के गुलामी के बाद पंद्रह अगस्ट उन्नीस सो सेटालिस को हमारा देश आजाद हो गया लेकिन अंग्रेजों के चले जाने से और लाल किले से उनका ज्छन्डा हटा कर अपना तिरंगा लगा देने से क्या गुलामी वाकई दूर हो गई सच तो ये है कि आज भी हमारे देश के लोग गरीबी के गुलाम हैं बेमारी के खुलाम है डर है बढ़ती बेरोजगारी का भविश्य का और महंगाई से पैदा होने वाले तनाव का राज करने वाले आज भी उसी तरह राज कर रहे हैं कोई पुझी पती है तो कोई नेता है तो कोई ये कहानी भी राज करने वाले एक ऐसे ही राजा की है ऐसे जालिम राजा की जो आज तक इस धर्दी पर पैदा नहीं हुआ ये कहानी पर पैदा नहीं हुआ है झाल झाल तूमी दराल उठाओ तू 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 तो बड़ी तकदीर वाली है जो तुझे मेरे निशान का आशिरुवाद मिल गया आओ यहाँ पर पड़ी हर चीट पर ऐसा ही निशान है सिर्फ एक चीट छोड़कर जिस पर मेरा यह निशान नहीं है उस पर मेरा आशिरुवाद नहीं है और जिस पर मेरा अशिरुवात नहीं है वहां मौत है मौत ले बीटी एक साल के लिए इसे माथे पर लगा ले जा भाग बाट कर दो नक्या को जो कि आपनिग जो हो tane मुझे . मुझे मत मरो मुझे मत मरो मुझे मत मरो मुझे मत मरो मैं आपके हाट जोरिता हूं पढ़ता हूं मुझे मत मरो जोड तो मुझे राजा साफ मेरे बच्चे की जान बक्ष दीची इस विद्वा का अगरी सारा मच चीनी मच्छी ने हमें बख पीचे है इस तरह मेरे सामने हाथ जोड कर माफी मांगी है इसने मेरा दिल जीत लिया है मैंने तुम्हें माफ कर दिया अब हसो जोर से हसो स्टूल लाओ तुम्हें हमारा दिल जीत लिया है यह देखो मैंने तुम्हें राजा का हार पहना दिया और अब मैं तुम्हें राजा की कहानी सुनाऊंगा कहानी? आँ एक सची कहानी लो सेब खाओ, सेब खाओ सुनाओ कहानी एक था राजा सारी रियासत में उसी का राज था उसी का जंडा लहराता था वो देखो जंडा बेटे फिर कुछ पागल चिल्लाने लगे कि हिंदुस्तान आजाद हो गया और तभी एक पागल ने मेरा सुन्दर सा जंडा हटा कर उसकी जगे तीन रंगा तिरंगा जंडा लगा दिया अरे हमारा जंडा तो अंग्रेदों नी भी नहीं हटाया था फिर एक हिंदुस्तानी कैसे हटा सकता है राजा को गुस्ता आया उसने तलवार उठाई और तिरंगे जंडे वाले का सर काट दिया वो था राजा और राजा तो कुछ भी कर सकता है कर सकता है ना हाँ कर सकता है बड़े समझदार बच्चे हो लो मिठाई खाओ मिठाई खाओ फिर क्या हुआ फिर तिरंगे जंडे वाले की पुलिस आ गई उन्होंने गावालों से पुछा लेकिन किसी ने कुछ नहीं बताया सब लोग राजा से डरते थे राजा से डरनाई चाहिए ना हाँ समझदार हो बहुत समझदार हो लेकिन तुमारी उमर का एक बच्चा बोल पड़ा कि तिरंगे जंडे वाले का खून राजा ने किया है उन्होंने राजा को गिरफतार कर लिया राजा की रानी ये देखते ही मर गई उस छोटे से बच्चे की हिम्मत ने सब कुछ मिटा दिया तब ही राजा ने सोचा कि जब तक इस जेश के बच्चे हिम्मत वाले होते रहेंगे तब तक राजाओं का राज नहीं चल सकता और उसी दिन मैंने फैसला किया कि राजनगर के लोगों के दिल में इतना डर इतना खौब भर्दू कि हिम्मत के लिए उनके दिल में जगे ही नहीं रहे और इस बच्चे ने तो आज हमारा दिल जीत लिया है हम इस पर बहुत खुश है अज सब लोग नाचेंगे, गाएंगे, खुशिया मनाएंगे नाचो, नाचो, नाचो अज सक्ष्चे युश पुश पुशिया मनाएंगे वाया मनाएंगे, खुशिया मनाएंगे, खुशिया मनाएंगे या अल्ला तु नहीं तु दर देता है तो उसकी दवा पहले पैदा कर देता है तु ने ये शैतान तो बना दिये लेकर इनके जुर्म से बचाने के लिए फरिष्टे पैदा करना भूल गया क्या परिष्टे पैदा करना भूल गया क्या या अल्ला बद्टे लेकर उस्टे पाराब के लिए या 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 है कर दो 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 थोड़े से परिष्टे, थोड़े से शैतान, थोड़े से शैतान, होती है जब इंसान, हम भी है थोड़े से सयाने, थोड़े से नादान, थोड़े से शैयाने, थोड़े से नादान, होती है सब इंसान, हम भी है थोड़े से परिष्टे, थोड़े से शैतान, होती है सब इंसान, हम भी है ANISTE, ANISTE! हर आदमी को ये खम है यारो कुछ है से याना कुछ कम है यारो हर आदमी को ये खम है यारो कुछ है भी आजा कुछ कम है यारो थोड़े से घरीब थोड़े धनवान थोड़े है सब इंसान हम भी है, थोड़े से परिष्टे, थोड़े से शैतान, और तेरे कब इंसान हम भी है परिष्टे, परिष्टे, परिष्टे परिष्टे, परिष्टे भी हाँ फरिष्टे, परिष्टे परिष्टे, परिष्टे मुझा याद हम आर लाद वा साइं आट आट आटि कर दोर लुग। टूटे न अपनी तूटे न अबनी दोस्ती पुरानी और चब पक दिये हम ये जिन्दगानी चूटे न अपनी दोस्ती पुरानी खोड़े वफादार खोड़े से बैमान खोड़े वफादार खोड़े समयमान होते हैं सब इंसार हम भी है थोड़े से परिष्टे थोड़े से शेतार होते हैं सब इंसार हम भी है अच्छे आईला अथा काला ही राला रे मेरा नाम है रामो जिराव रानो जिराव शिवा जिराव का एक बार जारी समों कर जुन ठांगे बड़ा बड़ां को टांग चुका हो अगर मेरे हिलाखे में चोड़ सकारिकी तो तुम दोनों को भी टांग दूगा तमजला च्का है जब से आपने चाह सभाला दी चोड़ी छूट गए हमारी आजकल तो हम सोचल रख करते हैं आपका पस दो चिकन पंदूरी, दो चिकन फ्राई, दो चिकन पाई, दो चिकन होंग कॉंग, दो प्लेटे पिंपॉंग सारे गाँ पदनी सा, सारी धाप मगरे सा बारा प्लेटे हो गई, बारा प्लेटे आप खा चुके, सब मिलाकर हो गई, 24 प्लेटे 24 और लेओ क्या? 24 प्लेटे और? एक काम करो, 24 दो दो दर्जन लेओ ये बाद होई ना, ओके, ओके, ओके अरे, सुनो, प्रेट प्रेट ये, ये सर्प वो अपने धिरू भाई है ना, उसे कोई मुर्गी-मुर्गी खिलाए की नहीं? हाँ, धिरू, मुर्गे ने खाता, मुर्गे का दूद पीता है उसका बस चले तो वो बटेरी का, चींटी का दूद भी पीजा है उसे मलाई मारके दूद पिलाओ वाँ, दूद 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 पीने का मज़ा ही कुछ और है खास कर वो दूद किसी तंदुरूस्थ और दूद धरू गाय का हो आप जैसी मेरे जैसी? हाँ, आपकी गाय दूद धरू और तंदुरूस नहीं है आपको कैसे मालू? लो, पूछो इनसे, हमें केसे मालू? अजी, देखने से तो पता लगता है, ना? देखने से? हाँ, वो का है के आज केल हम तुम्हारे पिछवारे जो रहने लगे अकसर तुम्हारी बंदी हुई गाय नजर आती है, बहुत तंदुरूस्त है कभी-कभी आजाएं घर दूद पीने के लिए हाँ, मुस्ट वैलकूप अभी चलें अभी? हाँ, वो का है कि हम मत्रा के रहने वाले हैं न? किसंकन हिया की नगरी के? इसलिए दूद के मामले में, वो आपके नोट गिर गए है का कह रहे थे हम? दूद के मामले में सबर नहीं कर सकते चाहे वो दूद, किसी काय का हो या धैस का हो और सांड का? तुम? हाँ, मैं तुम दोनों को धुनते धुनते पहुंची गया ना तुम्हारे ठिकाने तक कहा है वो तेरा दुस्ता साथी? उस देन तुम लोगों ने मेरा पांच लाग का नुकसान कराया आज बदले में मैंने पांच मंज सांड का दूदना पिलाया तो मेरा नाम भी छेदी राम नहीं आज आज आपने गलत जगा हाथ डाल दिया ना मतलब मतलब मैं समझाता हूँ पहली बात तो आज मेरे पस टांड नहीं है वेरी वेरी बिज़ी ड्रिंकिंग काउज मिल्क और दूसरी बात ये कि आज मेरा फाइ्टिंग दे नहीं है फाइटिंग दे उसका देख वो बैठा उसको जाके सान का दूद पिला हाँ, और मेरे को गाय का दूद पीन दे अबे, होई हाँ, समझ गया, समझ गया रेख, अगर तेने उसको चित कर दिया तो समझ ले मैं भी चित और तेरे पांच लाग का नुकसान मैं भरूँगा अब जा, do not disturb ये बाद है, हाँ, तो फिर देख तमाशा हाँ, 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 ये भी गया ओए, तो आदमी है पत्तर का तेला कोई रेख नहीं दे लिया ओए, मोटे, मैं तिरे से बात कर रिया हूँ, मैं मार रिया हूँ, तु खा रिया है ये इसे नहीं मानेगा इसको तो आप माय खाना खिलाता हूँ अब चेदी राम, अब तेरे चेद का क्या होगा अब अब चा कर रियो, अब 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 दू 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 खतम हो गया दू नोट दिस्टरब क्यों रचुद्दो तरे भेज़े के छेद खुले कर दुमक रखकर नहीं उस्ताद पंद्रा किलो का हाथ दुबारा नहीं खा सकता चुद्दू रामजी पंद्रा किलो का हाथ भारी लगे तो उंगली चलेगी क्या नहीं ना उस्ताद इस जिनन के लिए आप गुरू में चला वास उनले छेदी राम कोई हेरा फेरी करे तो भी छोड़ दूँ चोरी चिकारी करे तो भी मैं छोड़ दूँ और कोई छोरी ने छेड़े उसे भी मैं माफ कर दूँ पर कोई मेरे भोजन की तरफ आंक उठा के देखे उसकी आंक नो चलूँ उसकी टांक पर टांक रखके चीर के सब उसके गड़े में डालके उसके बेबबे के पास भी जूँ मैं उसकी बाफ कर दो क्या माफ किया तुमाफ की देना हो ला कॉना बैन कर तक तेरा के बाप पुला गया है अरे यह सब छोड़ो घर में तूफान आया है राम उसे पूछो मता यार क्या हुआ काहितरी दीदी बहुत गुस्से में है सुबह से अब तक भूखी प्यासी तुम लोगों का इंजार कर रही है हाद हो गए इंतजार की देख लोंगी दोनों को उन्हें तो इतना भी ख्याल नहीं के आज रक्षा बंधन है अरे बैट गए होंगे किन डारू पीने क्यों शाम हाँ दीदी आजकल तो उन लोगों ने कोटे पर जारा शुरू कर दिया और वो भी दिन में आज मैं उन्हें नहीं छोड़ूंगी और ना भी नी चाहिए ये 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 लीजी ये जारू अच्छी पिटाई होगी अब है अब है अब है अब है अब कर दो नहीं कोटे जाए अब मैं देखती हो ने आप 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 मज़ा आए गा तुम दोनों मुझसे मेरे भाईयों की पिटाई कराना चाहते हो अरे तुम्हें तो ऐसा जोर से मारूंगी के सीधा तुम लग पूजागे बिल्ली हमाट म किसी बंदन को नहीं हूँ आज भूल सकते ह हैं मासी तुम लक्षाबंदन की बात कर रहे हो हम कैसे भूल सकते हैं ज्भ crop सिधा ही का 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 के लिए कंबल मौसी के लिए साड़ी का-ग का के लिए कम्भल मौसी के लिए साडी लेख रही है क्या बड़ी लिख रहा है मिठा रहा है कंब्ल तो कहा चले मैं अच्छी तरह जानती हूं तुम तोनों common ये क्या नातक लगा रभा रखा है नातक नातक नहीं तो और क्या ये साडी ये कंबल ये मिठाईयां, इन सब चीजों से बस्ती वालो का दिल बहल सकता है, मेरा नहीं, बिलकुल नहीं, बिलकुल नहीं, तुम्हीं हमारे जजबात को नहीं समझती, बात यह है कि क्या बात है, मैं तुम्हारी बातों को अच्छी तरह जानती हूं, तीन-तीन दिन तक तुम तो घर से गाइब रहते हो, मोखनलाल को भेजने के बाद आज तुम लोग घर आए हो, समझ के रखा है तुम लोगोंने अपने आपको, ये भी नहीं जानते के आज रख्षा बंदन का दिन है, बेहन बेचारी भूकी प्यासी तुम्हारे लिए सुभा से इंतजार कर रही है, आज अगर तुम्हारी सगी बेहन होती, तो क्या तुम लोग करते ऐसा उसके साथ, करते ऐसा, अगर मैं तुम्हारी सगी बेहन होती तो, लेकिन तुम क्या जानो बेहन के प्यार को, नाठक बास कहीं कि, तुम तु सिर्फ नाठक करना जानते हो, प्यार थोड़े ही, कि यह रिश्टा नहीं होने का यह रिश्टा है प्यार का पहना हमको तुमसे प्यार नहीं अब कहा है फिर मत कहना कि यह रिश्टा नहीं अब कर दो आप दो जानगे जान गए यह रिश्टा नहीं अब कर दो आप दो आप जान गए कितना सुन्दर कितना प्यारा ये सारा संसार है इस संसार में सबसे प्यारा भाई बन का प्यार है कितना सुन्दर कितना प्यारा ये सारा संसार है इस संसार में सबसे प्यारा भाई में का प्यार है जेट हमारी चूट नहीं दिल हमारी चुट नहीं सकती एक जशी जोर नहीं जिस दिन हम खुमको ना देखी उस दिन होती खोर नहीं नहीं मावरना मैया मेरा तुम बिल खुव यो ड्राइक ना मापुर ना माईयों मेरो तुम दिल भूई यार नहीं सबसे जियाता रबसे जियाता मुझे तुम बेतबार है इस संसार में सबसे जारा भाई बहन का प्यार है कितना संदर कितना प्यारा ये सारा संसार है इस संसार में सबसे जारा भाई बहन का प्यार है इस संसार भाई बहन का प्यार भाई बहन का प्यार है संसार में सबसे जारा भाई बहन का प्यार है इस संसार में सबसे जारा है अपनी पुशियां तुझे को दू तुझ से हरतु तेरा मागू नहीं हजशती क्या ही रहे दूर रपते रोद दुरा मागू अपनी कुशिया तुझ को दो तुझ से हरतु तेरा मागू सोच रही है आज में तुम दोनो तेरा आगू सोच रही है आज किसी दिन में तुम दोनों से क्या मांगू तेरी का संपुचा नभी मांगे तो किसको इनकार है इस संसार में सबसे व्यारा भाई में तंकर का प्यार है कितना सुन्धर कितना प्यारा ये साह संसार है इस संसार में सबसे व्यारा हाई वेहन का प्यार है पीरू किसे रखे ये दारू तुमने रखे ये मैंने रखे मैं समझ किया ये धीरू ओ धीरू मुझे मरवाना चाहता है तुम्हारा ये ड्रामा और नाटक आएंदब फिर कभी से हाथ भी लगाया तो देख लूगी तुम्हें प्रेक मिनट इसके बंढ़ कि ये लेकिए जाओ धिको चाहत नहीं लगांगा लेकिल ला जाए प्याल है काहितरी बहन ये डेक और निकलाई ये दिरू कीली तो घ्रव तो नहीं हारा एक भी यहां है तक का सबाहस वेर्णे टेख लूट नाइट कॉने अब आएगी तो एक और भी है पीरू हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ चाय वाला गर्मा गर्म चाय अगर मैं ससुराल चली गई तब लोगों का क्या होगा चलो उठो चाय थंडी हो रही है पहले उसको तो उठाओ पीरू सुभा हो चुके ओँगा बी जेंटल बी जेंटल बहने लेकिन लेकिन एक ही खराबी है खराबी मुझे में नहीं तुम लोगों में है यह सब क्या है यहां देखो कपड़े वहां देखो कपड़े कायतरी कितनी मेंद से चाय बना कर लाई है और तुम इसे ठंडी कर रहे हो जरा इसके बारे में भी सोचो यह क्या मेरे बारे में सोचेंगे पहाड जेसी बहन घर में बैठी है शादी की उमर हो गई है कभी इसके लिए कोई लड़का वड़का देखा है तुम से भी पूछती हूँ तुमने कभी कोई दूला ढूना मेरे लिए तुम जैसे निठले भायों के भरों से बैठी रही तो नुछाबी और सुन्दर भी अगर यह कहें तो मैं बिनादेज के ही शादी करने को त्यार मैं भी मैं भी अबे चुब्बे शादी करने से पहले अपनी पढ़ाई करने ना ज़रूरी है तो अपनी पढ़ाई पूरी करूंगा तो बच्चों पढ़ाई शुरू करें यह सब्सक्राइब इनका बन जाएगा आमले तो तेरा अज हम बनाएंगे और सब मिलकर खाएंगे गबरनका आता हीरो आला इचाएला अब गंगोलो पटे हो ये डोलो आपने आपको क्या आमरिश्पूरी के पोते समझते हो समझते हैं तो पिछले पंदरा पंदरा सालों से साले फेल होते जारे हो फिर भी लड़कियों को छेड़ने से बाज नहीं आते हैं ये अप उनका धंदा है बड़ा गंदा है ये प्राण का बूत आप लोग के से उतार नहीं पड़ेगा हीरो इन कत्रे में है और उसे बचाने के लिए हीरो ठीक हो पहुंच जाता है हीरो हीरो इनको मिलाने के लिए डिरेक्टर ने तो बहुत ही किसी पीड़ी सिचेशन रखी है लेकिन मैंने जमा दिया ना अपना सीन अपने स्टाइल से है जाएला क्या बुलबॉल मैं तरह हीरो बन सकता हूँ जरह इंपीट हजा दूँ अपने तरह हीरो इंपीट है जरह हीरो इंपीट है हाँ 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 अब तो माफ कर दे मेरे बाप क्या बस नहीं अभी तो सिर्फ राण का भूति उत्रा है अब और एक मज़ेतार बात सुन लो अगर आज के बाद किसी लड़की को छेड़ा तो तुमारे टांग टोड़कर हावालाद के खोटी पर ठांग दूगा मेरे नाम है ठांगे अर्जुन रामो जी राव राणो जी राव शिवा जी राव गयकवाड जाडिच मुल्क ठांगे बड़ो बड़ों को ठांग चुका हूँ समझलाज काई अरे सिर्फ टांग्स अरे कुछ दो यार पीफ और पपी क्या वद्धरे हो प्यार की बात कराओं बुल्बुल जब हीरो हीरों इंको गुंडों से बचाता है प्यार होना ये चाहिए यही सिचुएशन तो इसका मतलब है वो गुंडे भी आपी के थे तब ही मैं कहूँ के हिंदी सिल्मी हीरो की तरह मेरे सामने एक सेकेंड में धाम धुम धड़ाम धुम किस तरह कर रहे हैं मुझे पटाने के लिए लेकिन याद रहे मिस्टर टांगे हाँ हाँ मिस्टर इतने लंबे चोड़े टांगे आपका ये जो लड़कियों को पटाने का स्टाइल है ये हो चुका है पुराना अभी ओडियंस को कुछ नयापन चाहिए नयापन चलिए जाड़ियों के पीछे जाने के लिए शादी मेडम शादी के लिए तो मैं 5 सा से ठीपके टांगा हूं हर रोज आपके लिए चकर मारते मेरे टांगे सब किस कई जखता है अब बताईये आपसे शादी कने के लिए हमें क्या करना है अब आय ना वाइन पर मिस्टर टांगे याद रहे मेरे भाई बहुत पफेक्ट हैं हम इंग्लिश आदमी है और उनके सामने तुम्हें भी वैसा बनना पड़ेगा याद रहे सुबह ठीक आठ बजे इंग्लिश स्टायल में गुट-गुट कपड़े पहन कर दाड़ी बना कर डिप-टॉप बनकर आना ओके फ्रेश होकर बाबाई फ्रेश होकर और मैं बहुत कर दो नजाने तुम लोगों को कब अकल आएगी अरे बड़े भाई होते हैं बहन के लिए अच्छा सा लड़का तलाश करते हैं उसे घर पर बुलाते हैं बहन को अच्छे कपड़ों में सजाते हैं लेकिन यहां तो सब कुछ होड़ता है लड़का भी मैं ही तलाश करूं उसे घर पर भी में ही बुलाओं और अब क्या तुम लोगों को कपड़े भी में ही पेना हूँ अब अब तुमने पहन लिए ये देखो इसने बोला कि जितने दने कैदी में पहने थी अच्छे लग रहे हैं ऐसे कपड़े नहीं चलेंगे गायत्री, मैं डॉर्लिंग इच्छा आए ता ए लड़की, मेरा नाम है राणो जिरा, रामो जिरा, शिवा जिरा, गयकवार, जाडिच मुलक, अर्जुन, ठांगे भाई लोग गर में हैं क्या फ्राम है? उमर भर के बंदन में बादने के लिए हतकड़िया लाया हतकड़ी? हम हतकड़ी, हतकड़ी हतकड़ी, हतकड़ी क्यों? क्युक्के पुलिस आई है, वो भी इस्पेक्टर टांगे हमारी सिचुएशन में टांग राने कहां से आ गया? और ऐसी सिचुएशन में, अगर गायतरी का होने वाला पती सिचुएट हो गया तो वो क्या सोचेगा कि हम चोर बदमाश है और ऐसी सिचुएशन में हमारे लिए पुलिस आती है? हमारे रुबाब का क्या होगा? चलो भाग चले अरे ऐसी सिचुएशन में भागना ठीक नहीं है वो स्मंगलर का जो माल मारा था, वो यहां तो नहीं रखा है वो तो मैंने कब कर सुल्टा दिया है? वो वो सोने के बिस्किट्स मश्रूबाच चाय के साथ खा गया था मुझे कहा यादे कहा रखा गया मजाख मत कर, सोच, सोच, सोच क्या सोच हूँ तुम लोग यह शराब की बुद ले या साटाब अच्छा बाबा सिर्फ गोल्ड ही दिखाते रहोगे अंदर चा के इंटर्वियू भी दोगे आम चलते हैं, आप भी साथ में आ जाएए, एक moral support मिल जाएगी No support, आप अकेले ही जाएगे हम भी देखें आपको इंटर्वी में कितने नंबर मिलते है मौसी आशिरवादी काका आशिरवादी जीते रहो, जीते रहो बेटे बीबी आशिरवादी यह के कर रहे हूँ जो शादी के बाद करना पड़ता है, वो अभी कर रहा हूँ ओ, shut up, please go सफाइगा हो गया, सत्यानास अब एक काहितरी देखेगी, तो और मारेगी आरे, बिस्कुटी की फिकर मत करो काहितरी की फिकर मत करो जब बिस्कुट हमें नहीं मिला, उसे क्या मिलेगा आगया, आगया वाह, क्या सफाई है हमें कुछ सफाई ज्यादा ही पसंद है वी आर इंटरनेशनल ड्राइट क्लिनर प्राइवेट लिम्टेड सर यू अंडर्स्टैंड सिचुएशन यू जो बिलीज। तुम yabhi चौरि कने आगया पसके सचुएशन ए प्राइवेशन सचुएशन एटुएशन nobody ए पोलीedy Mustang तब टुएशन ए्लुएशन एंटना हलो आगया प्राइवेशन एप्रैवेशन एफ प्राइवेशन No shut up situation This is setting situation He knows no English situation English knows me situation Me samjhao situation Very simple situation Brother situation One sister situation Sister situation Shadi situation Shadi situation Larka coming situation Police sing situation Police sing situation Larka bha go situation You understand situation Sir, this is us Shut up. You shut up. लरक भागो, situation. Sad situation. Sad situation. Bad situation. Bad situation. Death situation. Yes. असूू election. अस्वू should आसूए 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 Ćसूए Crying situation. प्रेश प्रेश चार्चो काब हाँ, brat situation. scientific आसूए प्रेशो अटोहué सूए हाँ, effectivement. है, hang, hang. You shut up. You ghost situation. I samjhau situation you samjhau situation oh khamosh now sir under where stand situation under where nahi baba understand now you are right in situation sir see I am Gayatri's lover situation you are Gayatri's brother situation and this is lifelong understanding situation this is lifelong marriage situation yes sir I can't say you are the only one I am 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 कर दो कर दो कि बहुत हैं ने तुम दोनों को कितना के लिए हैं मुझसे जादार्यू को कैसे लिए कि दिल के वो जख्म फिर से हरे हो गए हैं जने कभी गाहितरी बहन के प्यान ने बूला दिया थे कैसे सखम कि शेला कशाठी बुस्ती में आने से पहले हम दोनों पूलीस पैन्न में अक्सर सुबर ट्रेनिंग के वक्त, हमारे कमांडन की बेटी शीला जोगिंग करने को निकलती थी, जिससे देखकर हमारे वीरू की थुन बदल जाती थी. मैं जट यमला पगला दिवाला, मैं जट यमला पगला दिवाला हर रपा, इत इत इसी बात ना जाना, के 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 के, ओ मैं नुक्यार कर दी है, मैं जट यमला पगला दिवाला हर रपा, इत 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 इसी बात ना जाना, के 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 के, ओ मैं नुक्यार कर दी है, सदे उत्ते वो मरती है, के ओ मैं नुक्यार कर दी है, है है है, सदे उत्ते वो मरती है, अरे डरता क्यों है, चल चल, चल, इस मेरा मत डालना, क्यों, क्यों बाई, क्यों मत डालना, देख भई, मेरी है शादी, और मैं लड़की के बाप से बात करने जा रहा हूँ, हाँ, इसके कपड़े खराब हो गए, तो ये जिन्दगी भर के लिए कुवारा रह जाएगा, इसकी सिचुएशन का स्वाहा हो जाएगा, अच्छा, तो इसका मतलब प्यार का मामला है, समझने की बात करो भई, शादी अगर नहीं होई तो फिर वोजी लोग तो कुमार ही, तो रंग नहीं डालेंगे, मगर एक शर्त है, जबा हाथे तर लाओ, इदर लाओ, अगर बात बन जाए, तो उसकी मांगगे ये भर देना, अरे तेरे मुं में दो बोरी गुड़, तीन बोरी शक्कर, और एक ड्रम रम का, हेे, बने, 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 हुआ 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 है कमेशिनर तुन मेरे आद्मियों को भासी दिलवाई थी इसलिए मैंने तेर पोथी कही नहीं बलकी तमाम पुलीस वालों की बैन बेटियों कब ही कतल कर दिया करतिां थे चर्प एुआ है करत्री दोलों करें करें हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है झाल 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 स्क 1 चाल पाल norander क्त बत्रड बुर्दा शुर्ण क्ति कर दो कर दो झाल झाल कर शाड़्ा है कर शाप प्राइ प्रेघह रो आहाँ अजया इस्टाप इस्टाप रुक्षावर्लाथ कोली चला दूगा मैं कहता हूं छोज इसे तुम कानून के मुआपिशों के कानून नहीं तो सकते इसे तुम हमारे हावाले कर दो जो किसी ने कदम भी बढ़ा तो भून के रख दूगा मार मेरे यार वीरू मार इसे मैं देखता हूं किस माई के लाल में तागत है जो तुझे शीला के हतारे को मारने से रोख सके मार इसे मार तब तक मार जब तक यह मर नहीं जाता कर दो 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 दोस्त है तो जिंदगी है दोस्त नहीं तो जिंदगी नहीं कर दो दूसरों के लिए जिंदा रहेंगे उनके सुख में ही अपना सुख देखेंगे सोचा तो यही था धिरुगू पर मैं क्या करूँ बहुत शीला को भूल नहीं सकता काईत्री की जाने के बाद तो अकेला पर नौर भी कहरा हो गया है जिसे जिन्दगी ठक गई है रुक गई है और अब सिर्फ मौत के साय का इंसार कर रही है जिन्दगी तो किसी का इंतजार नहीं करती दोस्त जिन्दगी तो नदी की तरह है जो बैथ्ती रहे तो सागर से मिल जाती है और रुख गई तो सर जाती है सुख जाती है मर जाती है याद है हमने गायती च से बादा किया था कि सारी बस्तिवानों के लिए पके घर बन्वाई ने इस बात को भी छे मैने हो गए हाँ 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 धीरू हम गाईत्री को दिवा हवाचन जुरूर पूरा करेंगे चल इस काम को पूरा करने के लिए कहीं किसी काम की तलाश करते हैं तलाश करते हैं तू जाना मैं आता हूँ, मैं भी आता हूँ, जा क्या नाम है तेरा कौरी? कहते हैं मुझे अंगुरी पिर क्यों है इतनी दूरी? अपनी भी है कुछ मजबूरी अरे मजबूरी मिटा दे, प्यासा हुप पिला दे क्या? क्या है, क्या है क्या है, क्या है मैं मधरा का रहने वाला हुना क्रिस्टन का नहिया की नगरी का इसलिए तू-तू-तू-दू-दू-धी पिता हूँ अरे ओ, मधरा के गॉले कोई बुला रहा है गुरू, एक इतना बड़ा काम लाया हूं कि एकी चटके में लगपती अब आप तू लखपती क्यों नहीं बन जाता यह काम अपने के बसका नहीं है गुरू इसके लिए तो आप दूसे थो सूपरमें चाहिए पस आप उनकी जोली में दो चार टका कमूची दूर दाल देना हां काम क्या है ये तो नहीं मालूम ना पर सुनाए काम बड़ी लफड़े का है लफड़े का है तो फिर क्या सुचने है क्यों धिरू हाँ वेरू इसी बात पर चीज़ हो जाए हो जाए हो जाए हुआ हुआ है अभी किया है कॉनने लफड़े चरू हो कैं अपुसता की माफि मांगू गूरू लेकिन हुकम था कि आपको या लाना इस वैन में वो भी भेश कर गे ताकि आपको रास्ते और जगे का पता न लगे और तू समझा कि हम भेश हो गे हैं क्यों छेदी चेदी लाल तन ने समझा हम खाते रहते हैं और खराटे लेते हैं हमारे गुटने की आँक ने देख लिया था कब तुने गिलास के छेद में गोली डाली तब गाड़ी के छेद में हमें डाला और कब गाड़ी वैन के छेद में आई है और अब ये वैन काली गुफा की तरफ जा रही है Very good छेदी राम, तुम बहुत समझदार अभी लेकर आए हो इनकी अकलमंदी के लिए हम इने सो में से सो नमबर देते हैं लेकिन तुम इने हुक्म के मताबिक बेहोश करके नहीं लाए ये लोग अपनी होशो हवास में, अपनी मर्जी से तुम्हें बेवकूफ बनाकर यहां आए हैं और इस बेवकूफी के लिए तुम्हें सो में से जीरो नमबर दिये जाते हैं हाई हाई बटन दवा दिया तो चेदिलाल की तरह कोईला बनाकर चेद में डाल देगी बहराल अब जिस काम के लिए आपको यहां बुलाया है उसे ध्यान से सुन लीजे यहां सिर्फ हमारे राजा साब का राज चलता है उनकी मर्जी के खिलाफ यहां एक पता भी नहीं हिलता लेकिन यह बात हमारे देश की सरकार को किसी तरह पता चल गई और उन्होंने यहां P.S.F. भेज़ दी है किसी भी गाव में फॉज बहुत दिन नहीं रह सकती और यह फॉज भी जाने वाली है इसकी जगह राजनगर में फिर से पुलीस चौकी खोलने के लिए कुछे उने हुए कमैंडोस भेजे जा रही है हमारी राजासाब नहीं चाहते कि यह कमैंडोस राजनगर तक पहुँचे इस लिए उनके वहाँ पहुँचने से पहले ही उन्हें खत्म करना है खत्म करना है? क्यो? इनका मतलब है, इन कमान्डोस को राजनगर पहुंचने से पहले क्यों ख़तम करना तो और भी आसान होगा नहीं, उनको वहां खत्म नहीं किया जासकता कुमाल करते हैं जी, वहाँ तो राजा जी का राज है, वहाँ तो उनको खत्म करना और भी आसान रहेगा राजनगर से 300 किलोमीटर पहले, सलीमपुर का बड़ा थाना है कमांडोस पहले वहाँ रिपोर्ट करेंगे, फिर राजनगर जाकर पुलीस चौकी खोलेंगे और आपके राजा साब चाहते हैं कि उनकी जगा कमांडोस बनकर हम सलीमपुर थाने में रिपोर्ट करें ताकि अगर सलीमपुर का कोई अफसर राजनगर आजा है, तो उसे शक नहों यहीं न और इसलिए सलीमपुर पहुंचने से पहले कमांडोस को खतम करना है यह राइट, राइट रूट क्या ठीक है जी, आपने तो राइट ऐसे कह दिया, जैसे दावत काने के लिए भेजने है काम बहुत सक्त है जी, इसलिए कम से कम पांच लाग लगेंगे पांच लाग? छे साथ लाग तो कम से कम मिलने चाहिए, आखिर महा पुलिस टेशन भी तो खुलना ना हम तुम्हें दस लाग देंगे और वो भी एडवांस कमांडोस कब जा रहे है कमांडोस को मार कर इन लोगों ने आजा काम तो कर लिया है लग्टाप और समसुबर तक ये लोग सलीम पुर्थाना पहुंच जाएंगे, ओवर जो राई काटजरों के, यहां से राईनगर की दूरी करीब 300 किलो मीटर है रास्ता भी बहुत खराब है, वहां तक पहुंचने के लिए 30 घंटे से भी जादा समय लगता है वहां का राजा जैचन विदेशी ताक्तों से मिलकर, देश के खिलाफ कोई खतरना करवाई करने की कोशिश कर रहा है हमें कॉंटेक्ट करने का जरीया सिर्फ ये ट्रास्मीटर है अभी तक वहां भी ये सब मुजूद थी, तो थोड़ी शांती थी तुम्हारा काम राजा जैचन के अड़े का पता लगाना है ये काम तुम बहुत उशारी से करना होगा पूरे गाओं के जिम्हादारी तुम दोनों पर है राजा जैचन बहुत खतरना कादमी है इसके लाब और कुछ पूछना आपको हाँ, सर वहाँ खत्रा ही खत्रा है या कोई खुबसूरत चीज भी है सर, भाई का मतलब है वहाँ कोई खुबसूरत खत्रा है है, एक खुबसूरत चीज है जिसका नाम है रस भारी लेकिन हमारी राए में आप उससे दूरी रहिएगा क्योंके वो राजा जैचन से भी ज्यादा खतरनाक है अरे देख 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 वो आ रही है पंड़ जी कुछ तो बताओ चलाट पंड़ जी मेरी किस्मत में सदके जाओ क्या तराजू जैसी चाल है कभी ये पलला उपर कभी ये पलला उपर हाई रस्वरी जब से तु इस गाओं में आई है सबसे मेरे तराजू में तो जानी नहीं नहीं अच्छा हाँ रस्वरी अगर तु तेरा तराजू एक दिन के लिए वदन करने को देदे तुम अपना सब कुछ इसी में तोल दूँगा हाँ रस्वरी अपना तराजू देदू अबे भूतनी के अपनी मा का वज़न नहीं लिया क्या मेरी मा तो मुझे जनम देते ही मर गई थी मैं तो जनमी से भूका प्यासा हूं थोड़ा रस मुझे भी पिला देना पीएगा आँ रस पीएगा अँ अरी वह पंडित के पंडिता है तेरा पंडित रस मंग रहा है दूँ इस रस्थिये को तो मैं रस पिलाती हूं लो तुम ही पिला दो रस्थिये ने गया तो अरे माफ कर तो मेरी मा मा बोलता है वह देखा है आए हाए रस्भरी बोल भोतनी के अगर तू एक बार तेरे ठेले पर बैठ जाए तो मैं तेरी तक्दीर खोल जूँगा सर्च तू मेरी तक्दीर खोलेगा जल्दी बता कैसे बैठना है मैं बता आएसे आरे वाँ आहाँ आहाँ आएसे आरे पर फाले तेरे जिसरे बहुत देखे है आएसे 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 अब तुझे का चाहिए वो एक दीदी यह कहा है यही तरी तक्दीर में है अरे रोपो इछे अरे मोटीवेंची अरे मोटीवेंची अरे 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 अजी तुझे हो, जल्दी दराओ अपनी दोजी अरे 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 मैं देखता हूँ कितना डामेज हुआ है अरे, डामेज क्या हुआ है? अभी तुम अटगार गया उसके बाद कलाच प्लेट जाएगी फिर गयर टूट गया चलना यार, situation is bad चल गड़ी चला ट्यूटी situation रजबरी तुमुझे बहुत भारी पढ़ी ट्यूटी राजा साब, वो लोग आ गये है प्लेट खाएगी थूटी रखते है अर बड़ी यूटी यूटार बाद क्यों आएगी बादा तुम आएगी तुम प्लेट बाद के लूटी प्लेट बामाल यह थाएगी है अर्भी चलेग्ग राया साथ लंडन पहुंच गए होंगे उन्हें खबर कर दो कि उनके भेजे हुए शिपाही यहां पहुंच गए हैं हम आप ही का इंदलात कर रहे हैं देखिए आज से इस गाउं के जिम्मेदारी आप दोनों के हवाले करके हम चलते हैं आप फिकर मत कीजिए इन गाउं वाल करेंगे वेरे गुड़ अच्छा चाचा अब हम चलते हैं ना जाते तो अच्छा था आपकी मौजूद्गी से सारे गाउं में शानती थी किसी बात का डर नहीं था हमारे बच्चों की चेहरों पर मुस्कुराहट थी धबराये मत आपके बच्चों की मुस्ताने हमेशा बन ये पाच्छे लोग क्या कर पाएंगे ये भी विचारे मुफ्त में मारे जाएंगे ये लोग कोई साधारन साइनिक नहीं बलके कामांडो फोस के खास तोर पे चुने हुए बहादू साइनिक है आप लोग किसी बात की फिकर मत कीजिए मैं दिलो जान जिगर सब कुछ लग चलो लगज़ लेकर चलो अंदर तुम यहां गामवालों के रखवाली करने आये हो यह यहां मेरी पीछी पीछी चलने आपके पास पंद्रा मिनित है हां है मुझे आपसे पाट मीनिट बात करनी है भूल क्या बात है आपके आँखे बहुत खुबशूरत धे जानती हूँ आप बहुत सुन्दर है वो भी पता है आपकी चाल तराजू की तरह है यही कहना चाते हो ना बहुत समझदार है आप बहुत जल्दी समझ आती है देखो फुलिस बाबो जो कहना है साफ-साफ कहो बोलो क्या चाहिए तुम्हें मैं मत्रा का रहने वाला हुना क्रिस्टन कनहिया की नगरी का इसलिए दूद बहुत पीता हूँ दूद मिलेगा तो इसके लिए इतनी तारिफ करने के क्या जुरूरत थी उपर गाउ है किसी भी घर में मांग लो दूद मिल जाएगा कायका मिलेगा ना खुबशूरत और मां तो सब खूब सुरत और तंदृस्ती है वह तो देख रहा हूं वहां नहीं मिला तो मैं आपके पास आजाओं दूद दूद पीने माफ कीजी मेरे पास गाई नहीं मैं है तो क्या हुआ बड़े बड़े लोग भी मैं का दूद पीते हैं चीक है आपकी मर्जी आईए अ अवैरे गुरु यह तुम्हारे हाथ में आजी से आने वाले नहीं हैं अरे बच्छो अजने महमा है जो आजानी से हाथ में आए मैं कभी गुसा की आखें दिखें कभी जटकी लगा को इनक्रे दिखें कम से बड़े और हैं अब देख न गुरू का कमा रहे जिंदगी में प्यार प्यार गर जाते हैं अरे क्या कर रहे हो तुम ऺप्यार करना क्या जानो प्यार करने वाले तुम जान सक्धेदेगा लेकिन तो फिर भी जिन्दा हूँ मैं तो जिन्दा ही सिर्फ इसलिया हूँ कि तुमसे प्यार कर सकूँ इक्रार कर सकूँ तुमारे कजमों ले यह राजा साब के भतीजे शिरी गुलशन चंद्र जी है आपकी खैर खबर पूछने आये है आपके लिए कुछ तोफे भी लाएं है यहां आपको किसी चीज़ की तकलीफ नहीं होगी यहां की हर खुबसूरत चीज़ आपकी है एस कीजिए देखा लोगो हमने तुमें कैसे बेवाकूब बना PSF को भेजकर हमने पुलिस मंगवा ली और यह पुलिस यह पुलिस हमारी पुलिस है क्या यह यह तुम्हारे आदमी है यह नहीं हो सकता कभी नहीं हो सकता तुम इनके आदमी नहीं हो सकते हो वो तो तुमें तब मालूम पड़ेगा जब इन सब के सामने हम तुमें उठा कर ले जाएंगे और यह देखते रहेंगे जुपचाप मेरी रानी मेरी रस की भरी मेरी कौक रोचनी मेरी जब से तु इस गाव में आई है मेरे दिल पर कौक रोच की तरह रेंगती है वो तो हम प्यास एफ की वज़े से कुछ नहीं कर पाते थी बस तुमें दूर से ही देखते रहते थे और आप हम अपने दिल की हसरत पूरी करेंगे तुमें कोक रोच जी तरह खा जाएगा खा कर तो देख भूत लिके मुझ में इतनी आगे कि जला कर राख करदूगी? तु जला कर राख कर देगी मुझे तो फिर तु अपने दिल को ताप ने में बहुत मजा औएगा मजा आएगा? इन मर्दों की तरह मेरी आत्मा नहीं सोई प्रस्परी को हाथ लगाया तो हाथ काटकर हाथ में दे देगी हाथ काटकर हाथ में दे देगी है छोड़े मुझे छोड़े मुझे छोड़े मुझे यह हाथ काटकर हाथ में दे दे देगी है छोड़े में बैट ऐट आट एट कर देख़ एट में एट अरप ट कर देख़ एट प्रच्ट नेको कर्दा दोट नजा तो पट ती जग시कर वी समय तो CONTmerताने जाने, कर्दुकर हूस करे डूर सब्सक्राइब तीरा जाना। जाना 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 जाना, जाना जाना, जाना मफाले असाली भोली भाली करनी पड़ेगी बेचारी की रखवाली नहीं तो दूद के डिब्बे हो गए खाली-खाली करनी बेचारी की रखवाली करनी बेचारी की रखवाली ऑचIE को लंडन फोन लगाओ अरजेंट व्हीत तुम अपनी आदमी नहीं है तुम यह कैसे कह सकते हो कि वो दोनों हमारे आदमी नहीं है उन्होंने महार मार के मेरा कोकरोज बना दिया तुम कड़ें के गदही रहोगे वो लोग तुम लोगों से कहीं ज़्यादा अकल बंद है अच्छा हुआ जो उन लोगों ने तुम्हें गाउंवालों के सामने मारा अगर वो ऐसा नहीं करते तो गाउंवाले उन्हें नकली पुलीस वाले समझते और सलीमपूर थाना तक अगर ये ख़बर पहुंच जाती तो हमारा सारा प्लैन चौपट हो जाता आइधा उन्हें कोई भी तक्रीफ नहीं होनी चाहिए वो जो भी करें उन्हें करने दो वीजे प्यारे प्यारे आप लोग यहां चल्वी से आओ तुम्हारी पहेंद मुद्ध कैतरी क्या होगा तुह प्रशांति नहीं हम तेरे भाई हैं मैं विरू यह धिरू हाँ कि भाई हां तेरे भाई हाँ मेरे भाई आएंगे जरूर आएंगे ये तिरंगा फिर लहर आएगा फिर साब आएंगे जंदा उंच रहे हमारा जंदा उंच रहे हमारा जंदा उंच रहे हमारा जंदा उंच रहे हमारा जंदा तो आप दोनों गाहित्री के भाई हो अबत नसीफी उसके भाई है भगवाद अच्छा हो आप लोगे हान आगे बढ़ी ताकत होती है गाहित्री के पुकारिया अप दोनों के यहां खीज कर ली आई है लेकिन उसकी यहालत हुई कैसे उस दिन 14 अगस का दिन था राजनगर के हर कोने में मौत का सन्नाठा चाया हुआ था अच्छानेक इंस्पेक्टर बाबू और गाईतर इस गाउं में आई अब्दुल चाचा ने इंस्पेक्टर बाबू को काउं की लोगों की दर्द भरी कहान सुनकर कहने लगी राजनगर के वासियो मैं वचन देता हूँ जब तक मैं जिन्दा हूँ किसी बच्चे की बली नहीं दी जाएगी कहीं भी खाफ के बादर नहीं मन राएंगे सारे देश की तरह कल ये गाव भी नाचेगा गाएगा कुश्या मनाएगा कल यहाँ भी अपना तिरंगा लेहराएगा कल के लिए एक बड़ा तिरंगा बनाया जाए क्योंकि कल एक बच्चे की नहीं आदमी की बली दी जाएगी आदमी की और फिर बड़े मुर्दे के लिए कफन भी तो बड़ा ही होना चाहिए ना जन्डा उचा रहे हमारा विजई विश्वति रंगा प्यारा जन्डा उचा रहे हमारा विजई विश्वति रंगा प्यारा सदाशति सरताने वाला प्रेम सुभा बरताने वाला वीरों को हर्शाने वाला मास्त्र भूमी का तनमन सारा मास्त्र भूमी का तनमन सारा बंता हूचा रहे हमारा वीजयी विश्वति अंदा ब्यारा सिस जंडे के नीचे निर्भै ले सराज यह अविचल नीश्चै बोलो भारत माता की जय सतंत्रता है यह हमारा जंडा हूचा रहे हमारा वीजयी विश्वति अंदा प्यारा जंडा हूचा रहे हमारा वीजयी विश्वति अंदा प्यारा जंडा हूचा रहे हमारा वीजयी विश्वति अंदा प्यारा इत्र और लोंग टॉर्ण अरुब टॉर्ण वार्ण विम्र कर दो जाएंग। करूंद कर दो टार्ट कर दो कर द पर दो खर दो और आ ऑल कर दो और दो अच्छा तो ये जंडा तूने लगाया है लगा रहा तो तुमको चाहिए था लेकिन अच्छे काम करना हर किसी की तक्दीर में नहीं होता तक्दीर हमारी तक्दीर कौन लिखेगा क्योंकि सारे जहां की तक्दीरे तो हम लिखते हम और इसलिए तेरी तक्दीर में आज हमने ये कफन लिख दिया है लेकिन तुम्हारी तक्दीर में तो कफन भी नहीं है कफन सिर्फ इंसानों के नसीब में होता है इंसान आता नंगा जरूर है लेकिन जाता कफन पहन कर लेकिन कुट्टे कुट्टे आते भी नंगे और जाते भी नंगे तुम्हें कुट्टे हो और कुट्टे की मौत मरोगे अपनी ताकत का जूटा भ्रम दिखा कर इन मासुम गाव वालों को बहकाने वाले पुलीसी ये कुट्टे कुट्टे की माउथ मरना क्या होता है ये आज हम तुझे बताएंगे मेरे इन आदमियों के हाथों में मशिनगने हैं और एक-एक मशिनगन में साव-साव गोलिया है जो मेरे इशारे पर तेरे शरीर को छक्षिणली करके तेरी हड्य तक को नंगा करदेमी। तुई इस दुनिया में आया भी नंगा जायगा भी नंगा। अर्जुन टांगे तु राजय जैचन की ताकत को नहीं जानता और तू भी एक इंदुस्तानी की हिमत को नहीं जानता ये मत समझकी में अकले रह गया तो हार गया मेरे साथ सारा गाव है सारा देश है मिशिन बशन के जगा तोपे लगा ले और तोपे में एक एक के जगा हजा हजार गोले Terre और बुम बलाले देश के सारे खड़ारों को अपने चाroe ताकत को अरो और हो जाने देव फैसला अब कोन जीता है देश के दुश्मरों की ताकत या एक देशभक्त की हिम्मत देशभक्त एं देशभक्त की हिम्मत बंदर हिंदुस्तानी बंदर कर दो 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 देखा है कि इंदुस्तानी का कमाल अबे साले मेरा नाम है राणो जी राव रामो जी राव शिवा जी राव गायकवार जाड़ी चमुल कर जुन ठांगे होल्ट अरे एक देश भक्त की हिम्मत तोड़ना तो बहुत बड़ी बात है तेरी सरसो गोलिया वाली फूल जड़िया एक मामुली से देश भक्त का जिश्म भी नहीं चूँ सकी क्या इसी ताकत की भ्रमपर तो इस धर्ति का खुदा बना हुआ था सारे जहां की तक्दिर लिखने वाले आज तेरी तक्दिर हमारे हिंदुस्तान के ये छोटे से गाउं के ये मासुम लोग लिखेंगे और उससे पहले तेरी आखों के सामने इस तिरंगे के नीचे आज़ादी का जश्म मनाये जाएगा प्रयाट बना हुआ झाएगा राज़ादी बना हुआ के ये जाएगा अपना है राज फिर काहे का राजा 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 राजा का में बजाजिया आगा चम चम ना उजे अंखंगर चूटे गए, चूटे गए जंजी ए सारे तंडी चूटे गए चूटे जी एा far झाल झाल वो दिन गए अब तुभी चला जा राजा का हमने पजा दिया बाजा राजा का हमने पजा दिया बाजा अब तुभी चला बाजा बाजा वो दिन गजाब तुभी चला राजा बाज का हमने बाजा बाज का हमने बाजी reason ईजले कर लाफ नाफ फिर को जो खरू कर दो कि जुड़े है जाफ बड़े कि भी है पहले बसं दिखे बाते सब्सक्राइब कैसी घुलामी आजाद सब्सक्राइब पहले बतन उसके बद सब्सक्राइब लोगों को अब करें सुनो ये एक तागा राचा हमने बचा दिया राचा राचा को में गया जमाराचा अपना है राची तारे का राजा राजा का हमने बचारी अपाजा अपना है आजिर काने का राजर राजा का हमने बजानी अपाजा इसी शादाने नजाने बाए चाहे जाने भले ही जाए विश्मी बीचे करिके ठिकिलाए सब्सक्रावे सरे बूर हमारा विश्मी बाए बड़ी देर से बंदर की तरह गुलाटी लगा रहा था कोई रावन की लंका थोड़ी जो कोई हनमान आकर उसे जला दे यह हमारा राज नगर है हमारा राजनगर यहां राजा का बाजा कोई नहीं बजा सकता राजा इस सबके बाज्य सब्सक्राइ तुने मेरा ये चंडा उतारा था, अब तु ही मेरा ये चंडा लगाएगा तेरी गोलिया सिर्फ मेरी जिस्म को चलनी कर सकती है मेरी हिमत को नहीं, मेरे जीते जी, ये चंडा नहीं उत्रेगा नहीं उत्रेगा, नहीं उत्रेगा, मारो शाले को एक तो उस पर दो के सवार किया और उस पर चार चार शायतान एक साथ तूट पड़े तुझे शर्म नहीं आती कमी नहीं शर्म शर्म तो आने ही चाहिए शर्म तो बहुत जरूरी है क्यों बोल तु जंडा उतारता है या सब गाव वालों के सामने तेरी बीवी के मैं कपड़े उतारू उतारू बोल उतारू कपड़े अर्जुन अर्जुन तुम हिमत मत हारना मेरी इज़त इस देश की इज़त से बड़ी नहीं है तुम्हें मेरे प्यार की कजब मेरे तन के कपड़े भले ही उतर जाएं लेकिन ये जंडा मत उतार ना मत उतार गए जंडा आर्जुन देखा खुथे ये है भारत की नारी और जब तक हमारे देश में ऐसे नारिया है एक जेचन क्या तेरे जिसे हजार जेचन भी इस देश का कुछ ने भी कर सकते और ये जंडा कभी नहीं जुका सकते जंडा तो उत्रेगा जरूर उत्रेगँ ये जंडा जरूर उत्रेगा ह। ि अर्जुन, नहीं, कुछ नहीं होगा तुम्हे, अर्जुन, अर्जुन, बोलो जंदा, उंचा, रहे हमारा और इस तरह राजा के अध्याचार ने, काहित्री की यादास चील ली, उसे पागल सा बना दिया, और छोड़ दिया उसे पलपल मरने के लिए अर्जुन, अर्जुन, बोलो दीवाली में दीप जलाएं संग रग खेले वोली में बिछड जाना मुझसे तुम जीवन की आग मिचोली में बिछडेंगे पर पहले तुझे को बिछलाएंगे डोली में बिछडेंगे पर पहले तुझे को बिछलाएंगे डोली में पने पुदलान मसकुस दिल का हमको इंतिजार है किस संसार में सबसे प्यारा आवहन का प्यार है यही तु है वो की दिसे तु छूम जूम के जाती थी कभी कभी तु प्यार से छोटी बहन मा बन जाती थी जिस लोज को सुनते ही तू दोड़ी दोड़ी आती थी जिस लाद को सुनते ही तू दोड़ी दोड़ी आती थी सुन नहजान किसे अपने होटों पर वही पुकार है इस संसार में सबसे प्यारा भाई बहन का प्यार है भाई बहन का प्यार है का इसकत बैसे दोड़ी दोड़ी वर्के जोड़ी आती थी कर दोड़ी दू़ी दिस भीत्र अर्ट झाल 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 तो तुम लोग राजा जैचन को मारने जा रहे थे जबकि ये भी नहीं जानते कि वो रहता कहा है हम उसे पाताल से भी ढूड निकालेंगे कमिश्र सहाब अब हम उसे नहीं छोड़ेंगे चाहे पूरी सरकार हमारे खिलाफ क्यों नहों जाए हम कब चाहते हैं कि तुम उसे छोड़ो सरकार ने तुम लोगों को भेजा ही इसलिए हमें ये जहरीला पेड़ जड़ से काटना होगा तभी हमारा मिशन सफल होगा और उस वक्त तक तुमें सबर करना होगा सबर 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 एक छोटा सा लवस है और उसे बोलना भी आसान है पर बड़े बड़े पहार उठाने वाले भी उसका बोज नहीं उठा सकते सर आपकी बहन ये बेटी पागल हो गई होती उसके पती को मार दिया गया होता तो आप सबर कर सकते थे कर सकते थे आप सबर सबर आज तक तो मैं सबरी करता रहा हूँ मैंने तुम दोनों को एक बात नहीं बताई, लेकिन आज बता ही देता हूँ वीरू, तुम अपनी मंगेतर शीला को तु नहीं भूले होगे ना शीला, आप शीला को कैसे जानते हैं मैं उस शीला का दादा हूँ, वो मेरी पोती थी शीला की हत्या ने तुम से तुम्हारा सबर चीन लिया और तुम ने उसके हत्यारे बाप को जान से मार डाला लेकिन मैंने अपना सबर नहीं खोया क्योंकि मैं जानता था कि शीला के हत्यारे बाप को मार डालने से देश के दुश्मन खत्म ही हो जाएंगे क्योंकि बॉप देश में पहले हजारों आतंक वादियों का सरगना नहीं था वो उनमें से एक था और मैं देश में पहले हजारों आतंक वादियों के सरगने राजा जैचंद को और उसके विदेशी साथियों को एक साथ खत्म करना चाहता था इसलिए मैंने सरकार के साथ मिलकर एक प्लैन बनाया तुम दोनों को जेल से फरार कराया और गुंडों के रूप में मशूर करवा दिया और तुम्हारी ये शोहरत रंग लाई तुम छेदीलाल से मिले छेदीलाल ने तुम्हें लीली तक पहुंचा दिया और लीली को राजा चैचंद के लिए दो गुंडों की जरूरत थी इसलिए तुम आज यहां तक पहुंचा है लेकिन एक बात तुम दोनों को याद रखनी है इस लडाई में तुम सिर्फ पुलिस आफिसर हो भाई नहीं यह लडाई सिर्फ मेरी या तुम्हारी नहीं यह लडाई किसी बेटी बेहन या प्रेमीगा की नहीं है यह लडाई पूरे देश की है आने वाली पीरी की है इसलिए इस लडाई को जीतने के लिए तीन बातें ध्यान में रखनी होंगी पहला काम राजा जैचंद के खुफिया अड़े का पता लगना दूसरा पंदरा अगस्त से पहले यहां पर एक साथ गरफतार करना है थीसरा काम तुम दोनों अपनी बेहन से नहीं मिलोगे अगर राजा जैचंद को जरा भी शक हो गया कि तुम दोनों उसके भाई हो तो हमारा सारा प्लैन फेल हो जाएगा इसलिए तुम्हें पड़ी होश्यारी से रहना होगा राजा जैचंद के आदमी यही समझें कि तुम शराबी गुंडे लफंगे हो तुम उन्हीं के लिए काम करते हो और उन्हीं के बीच रहकर तुमें सब कुछ पता करना पड़ेगा और जो कुछ पता लगे मुझे सलीम पुर्थाने में रिपोर्ट करूं और हाँ राजा जैचंद का ला रहा ह कर लाजा लाज लाज लाजा है है और लाज जडोवी का लाज। कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो झाल झाल तो फिर्वी कहीं भसा होगा बेचरा भी रो कमान कमान इस अले ने अजीब ट्रेप बना रखे हैं कहीं सुरंग कहीं खड़े इसलिए हमें सबसे पहले जाड़ियों में छुपे हुए तमाम ट्रेप्स और सुरंगों का पता लगाना होगा इसकी लिए सबसे पहले हमें ये पता लगाना होगा कि राजा ग्या किस सरफ है आज से कोई सब साल पहले हमारे पुर्वजों ने इस पहाड को काट कर एक खुपिया गुफा बनाई थी इस गुफा का पता है सरकार के अर्चेयलोजिकल डिपार्टमेंट को भी नहीं है इसलिए हमने इस गुफा को अपना कंट्रोल सेंटर बना लिया आईए वाँ वाँ इस सो ब्यूटिफुल सिर्ण, सिर्ण, सिर्ण कमँन बवे झाहाा कमल कमा कमँन अब ग्या जुपिघके कमा नो, नो, प्लीज, मिस्टर जैचिन, डरीये नहीं, डरीये नहीं, पालतू है, पालतू, अगर ये एक बार किसी को सूंग लेना, तो उसे पातालते भी ढूड निकालता है, ओ, जिस काम के लिए दूसरे लोग कुट्टे पालते हैं, आपने शेर पाले हैं, कुट्टे कुट् अब सब लोग लंबे सफर से ठके होंगे, आराम कीजिए, यार राइट, बुशन जी, सर, इन मेहमानों को उनके कमरे दिखाओ, सुना तुमने लिली, सुना क्या कहा, मिस्टर हैमर ने सुना, कि वो हाई कमांड से दरख्वास करेंगे, कि ब्लैक टावर ग्रूप की मेटिंग यही हो जाए, यही, लिली, लिली, अगर यह मेटी यही हो गई, यही हो गई, तो मेरे सार इस सपने पूरे हो जाएंगे, मैं फिर से राजा बनूंगा, पुरे देश का राजा, यही सपना तब तक पूरा नहीं होगा चाचा जी, जब तक वो दोनों कौक रोच उस गाउं में हैं, वो हमारे आदमी नहीं, असली पुलिस के आदमी है, देखा, देखा आपने, फिर वही बकवास, यह बकवास नहीं है चाचा जी, मैं सच कहता हूँ, उन्होंने खुद क का बड़ा अफसर उनसे मिलने भी आया था, तो क्या हुआ, हाँ, दुनिया की नजरों में वो लोग पुलीस वाले है, तो पुलीस के अफसर तो मिलने आएंगे ही न, तुम ठीक कह रही हो लेली, लेकिन कभी-कभी बेवकुप भी गलती से आकल की बात कह जाता है, वो दोन पर नजर रखो विद फुल ओ पॉकेट चना, विरू बाजे घनाएंग विरू, साली राजे की गाड़ी उस दिन, इस तरफ से गई थी और उस पहाड़ के पीछे चली गई थी न, हाँ, इसी रास्ते से गई थी और उस पहाड़ी के पीछे गाइब होगी थी कब तक चुपी रहेगी ये गाड़ी, एक नेक दिन हाथ लगेगा हाँ, हाथ तो आएगी ही देरो, क्या है? इस काली ने अड़्डा बनाया बड़ी खुशने से गई हाँ, है तो बड़ी खुशुरत चल उस पहाड़ी के पीछे चल कर देखते हैं, ये रास्ता जाता कहा है थोड़ी दर यहीं रुख जाते हैं न क्यों रुख जाते हैं जी? काम के लिए हैं ये रुखने के लिए हैं, चल ये पहाड़ी है तो बड़ी आड़ी डिड़ी यार, इस पर चड़ पाएंगे ये पहाड़ी? ऐसी पहाड़ी तो मैं कही बार चड़ चुखा हूँ ये हसी की आवाज कहां से? अपयांस? ओ जिसला है। तो देख्या? उसके आगे रास्ता मिलेगा या नहीं? मैं देख्या हूँ देखिया ना किसी और दिन चलेंगे और दिन क्यों यार आज वेस्ट करना है टाइम जा भाई नहीं मेरा जा देखिया शाबश देखिया ना यार दिस इस अ डूटी सिचुएशन आज एफ तो गो एंट सिचुएट था सिचुएशन जा बच्चा देखिया तुमसे प्यार करती हो और वो भी तुमसे प्यार करता है हाँ और वो ये कहता है कि वो तुमसे शादी करेगा आए मैं मर जाओं अच्छा उसने बता है कि वो मत्रुक रहने वाला है क्रिशन कनहिया की नगरी कर ये तो उसने बहुत बिले बताये था देख कुडिये वो है शहर करहने वाल और तू है गौँ की भोली भाली और वो मिल्किंग गाय, मिल्किंग भैंस, मिल्किंग बकरी एंड मारिंग खोगा और ये अच्छाना कपो क्या हो गया तुछ थोड़ा से इंगलीज शेरी हो गया यू डूंट वरी, I am all right मुझे दर है कहीं तुम्हें कुछ न हो जाए अच्छा एक बात बताओ उसने तुम्हें वो जब भी तु नहीं डाले अभी तत्पर नहीं नहीं डाले तो शुकर है मतलब? मतलब ये के वो एक बार किसी लड़की को चू ले तो फिर लड़की लड़की लटक गई क्या वो लड़की को चूता है जी बोबेचारा कहा चूता है जी ये लड़की ही ऐसी है जो उसे चूती है मैं मैं उसे अभी चीख करती हूँ मेरा दोस्त तो बहुत शरीफ है वो क्या कि वो शहर देखो तुम हो गौओं की लड़ी सीधी साधी भोली भाली जी और ये आया है शहर से अब इसे यहां के तौर तरीके थोड़ी पता है अगर वो तुमसे शादी करना चाहता है तुसे को कि देखो पहले शादी करो फिर चुना उंगली भी नहीं लगाने दिना उसे चैना पसाद ये आश्कों के लिए होता है और घोड़ों के लिए शुक्रिया जी जा चड़ जा रासिन देख बच्चो शहर वाली उनको पटा लेता था ये गाउवाली तेरी इस्त्री करेगी बल निकालेगी तेरा जिंदगी बर्बाद कर लोगी उसलिए कि जब तुम सुस्राल जाओ गई तो अपने पती के लिए अचा खाना बना सकूँ उसका बिश्तर लगा सकूँ ठीक है ना ये तो ठीक है हाँ, अच्छा अब ये बताओ तुम्हारे माबाप ने तुम्हें प्यार करना सिखाया है? वो तो नहीं सिखाया जी सत्यानाश हो शादी से पहले प्यार करना नहीं आया तो पती की सेवा कैसे करोगी? उसे खुश कैसे रखोगी? और अगर पती को खुश नहीं रख सकी तो बारे बारे जीवन सत्यानाश हो जाएगा बरबाद हो जाएगा और लोग कहेंगे बहु फूर्ड है उसके माबाप ने उसे कुछ नहीं सिखाया अब मैं क्या करूँ? अब मुझे कौन प्यार सिखाएगा? परिशान मत हो मैं सिखाँगा जी? हाँ वो कैसे? अपना हाग लाओ तनननना तननननननन तनननननननन ये फूलों का मौसम ये जुलों का मौसम अरे भूलन तोई करना हे भूलों का मौसम तेरे बिना जग लगता है सोना तेरे बिना जग लगता है सोना शादी से पहले मुझे नहीं चुना तेरे बिना जग लगता है सोना तेरे बिना जग लगता है सोना शादी से पहले मुझे नहीं चुना तेरे बिना जग लगता है सोना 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 लगता है कर दो कर दो कर दो हम प्याद करेंगे नाम नले बरसों का करवादा कल परसों का एक एक पल एक साल से दोना तेरे बिना जग लगता है सुना शादी ते पहरे मुझे नहीं चुना तेरे बिना जग लगता है सुना खाड में लाता है सुना खाड में लगता है सबसे चा करेंए ना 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 सुना सेरे दिना जग लगता है सुना शादी से पहले मुझे नहीं चुना ना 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 ये बास नहीं है नहाला है कि अगर अगर कर दो कि अगर है कि अगर कि अगर अगर पखले ये कूडे के ढेर से चुडा के क्या खा रही है हां जानती नहीं यहां राजा जैचंद का राज है यहां के एक एक दाने पे राजा जैचंद की मोर लगी है और तु यह सब खाएजा रहे तुझे किसने कहा था यहां से उठाने के लिए हां आज यहां से जानती नहीं, क्या कुसी को पैने की भूनने मिलती उसकी मरजी के बगार तू ये सब कर दिये, हाँ और तेरे पती ने जानती है क्या किया है, क्या क्या हुआ क्या कभी काहितरी, तेरी बेहन, क्या हालत हो यह तरी हम भाईयों के होते हुए, तुझे फुट्य बिल्यू की तरह पुरे करकर से खाना खाना पड़ता है, हम मर क्यों नहीं गए ये तो सुलम की इंतहा है, तो मुझे नहीं पहचानती, मैं, मैं विरू हूँ, तेरा भाई, हाँ देख, देख, मुझे पहचान, मैं विरू हूँ, हाँ, विरू तुझे भूख लेगे है न, इले, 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 खा, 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 खा ले सब ठीक हो जाएगा, अब सब ठीक हो जाएगा, हम दोने यहां आगे हैं मैं और धीरू यहां आगे, सब ठीक हो जाएगा जंडा ऊचा रहे हमारा जंडा ऊचा रहे हमारा जंडा ऊचा रहे हमारा रोयल टाइगर कॉलिंग माभारत रोयल टाइगर कॉलिंग माभारत रोयल टाइगर कॉलिंग माभारत माभारत स्पीकिंग सार कुछ पता लगा? अभी तक रास्ते का तो पता नहीं चला पता लगते ही ख़बर देना और तुमारी बहन कैसी है? बहन? बहन अच्छे है सार इसके दो हट्टे कटे भाई हो। उसे किस बात की फ़िखर रोसकती है? रहने के लिए खंडर है काने बीने के Значит के ये कुरे करक़े ठेर है जहाँ जी जाहे सो लेती है जहाँ जी जाहे खाबी लेती है वसती रहती है गाती रहती है और फिर पागली तो हुई है मर तो नहीं कि जो हमार सुबह है आप ही नहीं तो सबह का हुकम दिया है आप ही नहीं तो फर्ज निवाना सिखा है जिस साइ ट्यूटी इस ट्यूटी आप है वाद जो थ्री हौ बेंद अप्राइब मेरा गुटना रे क्या वा तरे गुटने गुटने को पुटने को चली वा वो वैनारी राजागे कंटिन्यो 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 वैन आई है तो जाएगी भी आए जाएगी तो उसकी देन तक पहुचने का रास्ता भी मिल जाएगा बड़ा समझदार हो गया तू अरे इसमें तो रूप की मट्की है एए डिसमस डिसमस तो है और बड़ा Since और और तुम्हें देखके मैं मैं पागल हो गया हूँ और जी चाहता है तुम्हें बाउं में भरकर हमेशा देखता रहूँ और हम हो तुम हो और तनाई हो और और हम तुम एक कमरे में बंद हो और चाब इखो जाए और और क्या Mr. Dhirendra इस वक्त दस बचकर पांच मिनट हो रही है और ठीक दस बजे आप और आपके दोस्ते मेरी वैन को आते हुए देखा था और तभी आपने कुछ प्लान बनाया और उसे प्लान के मताबिक आपने अपने दोस्त को यहां से रवाना कर दिया ताकि आप मुझे पर डोरे डाल सकें लेकिन Mr. Dhirendra पूरे पांच मिनट में आप एक लड़की को नहीं भसा सकें तो राजा जैचन को क्या मारोगे यह यह आप कहके रहें बनने की कोशिश मत करो जिस काम से तुम यहां आए हो उसी काम से मैं भी आई हूँ हम दोनों का मकसद एक है कैसा मकसद? मैं पलीस में अरजुन टांगे की साथ थी मैं समझा नहीं राजा जैचन मेरे भाई का हत्यारा है मेरी मां का हत्यारा है और मेरे पिता का हत्यारा है और मैं उस से बदला लेना चाहती हूँ हाँ बदला और इसलिए मैं उसके साथ काम कर रही हूँ और इसलिए ऐन झूमे तुम्हें वहां रखवाया है लिए हम दोनों मिल जाएं तो तो? तो हम राजा जैचन को हमेशा के लिए खत्म कर सकते हैं अपना पदला ली सकते हैं क्यूँ, क्या ख्याल है आपका क्या सूचने लगे आप देखिए, हम चोर बदमाश जरूर है लेकिन बैमान और धोके बाज नहीं जिसका नमक खाते हैं उसके साथ गदारी नहीं करते याद रखिए, राजा साथ के दुश्मन हमारे दुश्मन है आइंदे ऐसे सोचा भी तो तुमारे टुक्रे टुक्रे कर दूगा राजा साथ के बतीजे साथ रहा इधर आईए, जल्दी आईए ना एक मिनट, जल्दी यह जनाब आपका शक करेंगे, इन्हीं का शक दूर करने के लिए मैंने आपका इंतहान लिया अब तो आपको यकिन आगया होगा, कि यह लोग राजा साथ के यह आदमी है अब आप चुपचा जाकर वैन में बैठ जाईए आपकी तक्लीफ के लिए माफी चाहती हूँ वेरी स्मार्ट थैंक्स, और किसी चीज़ की जरूत हो तो बताईएगा बस, राजा साथ के दर्शन करवा दीजिए राजा साथ की मर्जी के बगार उनसे कोई नहीं मिल सकता और नहीं उनकी डेन तक कोई पहुंच सकता है जब उनकी मर्जी होगी, वो खुद है आपको बलवा भीजेंगे आप अपनी तरफ से कभी कोशिश मत करिएगा और यही आपके लिए अच्छा होगा कोशिश तो शुरू हो गई है सुनो, हमें इस लेन के पीछे रहना है और यह निशान जो है न, इन्हें मिठाते हुए जाना है ताकि किसी कोशक्त ना हो, और तुम यही रहना है जी, चलो अरे, यह सब लोग उस गाड़ी के पीछे भागे-भागे कहा जा रहे है यह वीरू के पीछे जा रहे है वीरू के पीछे? राजा का अटा पत्ता लगाने के लिए वीरू के गाड़ी के नीचे छुपकर जा रहा है के बहुतों मर जाएंगे बहां कोई भी नहीं जा सकता है जो कि आये नोगे नहां क्यों आपको र exec Rail रौनम है नहीं मालम लेकिन इंतना मालम है कि राजहें कर दे कर दाद में पूल परता है उस पूल पर से कोई भी आदमें काड़ी के नेचर चुप कर नहीं जा सकता है पीरो पीरो तुम तुम पागल हो गए हो क्यों क्या हुआ वीरो जी को गाड़ी के नीचे छुपकर क्यों जाने दिया वो पुल से पार नहीं हो सकेंगे वो मर जाएंगे क्या कह रही हो सच कह रही हूँ आखिर मैं इस गाव में रहती हूँ कुछ तो राजा और उसके अड़े के बारे में जानती होगी जरूरत नहीं समझ पूच रही कि इस रास्ता है गार से पहले पूर्टक फूञकर तो जा सकते हो तो गाड़ी से पहले पूल तक पौन सकते हो और वीरी जी को बचा सकते हो मैं अपने यार की हर मुश्री पार कर सकता हूँ तो यह रास्ता क्या है तो यह रास्ता क्या है मेरा नाम भी विरू है मैं मिचुरूने ले कल गसाले वीरू यह रास्ता मिल जाएगा मेरे दोस्त रास्ता मिल जाएगा अएफ पार और यह पार यह वार तो यह देपराई यह पूप पूप कर दो पूर सिर्फों ठीज़ पूर सिर्फ जऑनेंग। इतनी खुबसूरत अंखी एक दम्सक्राइस है नहीं तुमने दिखन नहीं मेरी कमर देखो एक दम लट्टू जैसी है अगर मैं एक जटका दो तो सारे दुनिया हिल जाती है मेरी चाल देखो मेरी ढाल देखो मेरे बाल देखो मेरे सारे खुबसरती देखो अपने हाथ पर दिल रख़़ आपने दिल पर हात रख रखके सच मुझस्से जदा खुब चूर। लडगी हैं थिसे लिए कि में रोज एक वातल ने शक्रिम के उंग्ड His पिंग्यों अगर एसा नहों तो वो सुहाग रात को ही अरे तो नो प्रॉब्लम मैं रोज दो बोतल पीता हूं तीर पीता है जो जादा पीएगा मैं उसे सब्झादी कर लीकिम्टेमि भाप पीता पीता हूं अंग्दा यहाँ छेंवाँ फ्राणा यहाँ चत अनर्य कारा इसादी अनल्य के हिंवेगा परहें चांटो Чारें Onblea कि अरुवरारा सकता Lets मेरा जामी कर दादका पर्मा समिप आना कंदा सकता 3 6 6 6 6 7 7 साथ कुवारों में एक कुवारी लाच की मारी मैं पिठारी मैं मर जाओ मेरी पीछे बड़े गिनिया सारी साथ कुवारों में एक कुवारी लाच की मारी मैं पिठारी मैं मर जाओ मेरी पीछे बड़े गिनिया सारी कोई मेरा खंगट खोले कोई प्रेमे बतियां बोले कोई मेरा खंगट खोले कोई प्रेम की बतियां बोले इधर इधर से लख़़े शोले लख़़े शोले बीच में छाटी सी जिंदारी साथ कुवारों में एक कुवारी लाच के मारी में पिचारी हार हार रप्ता मेरी कीछे बड़े जुनिया सारी क्प्रें कंष जिए जिए जिते लखा उख़े शोले कर दो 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 on कर दो करूंदे नागन बन केल रहांगे लेरांगे चलक भोत कारी साथ गुहार कल दीक्तारी आजज के लारे मैं पतारी ने मरजा वा मेरी लिखे फ़ड़ेत धन्या शारी कर दो कर दो कर दो मैं अपने साजन के दुलहन ये रंग रूप जवानी उल्चन बंदे मेरी जान के दुशन मेरी सुड़ प्यारी प्यारी मैं अपने साजन के दुलहन ये रंग रूप जवानी उल्चन मेरी जान के दुश्मन जान के दुश्मन मेरी सुरब प्यारी प्यारी साथ कुआ आजो में पेज को मार दे लाज के मार दे मैं बेचारी मैं मर जावा मेरी जीचे अड़ गए दुनिया सारी लाज के दुश्मन जाज़ जाज जाज के दुश्मन जाज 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 की जाज की कर दो कर दो अज शाम को आप लोग यहां से निकल कर हिंदुस्तान के कोने कोने को रवाना हो जाओगे लेकिन जाने से पहले हमारे प्रोग्राम को अच्छी तरह से समझ दो 14 अगस्ट के रात को यहां ब्लैक टावर ग्रूप की मीटिंग होगी जिसमें कई देशों के लोग हिस्ता लेंगे लोगों ने करोडो रुपिया खर्चा करके ये एक गैस कैपसूल बनवाया है ये छोटा सा कैपसूल कई बमों से ज़्यादा खतरनाक है इस गैस कैपसूल का कॉंटाइक कॉम्पूटर से है यही हम कॉम्पूटर को कमांड देंगे ये गैस कैपसूल फटेगा और इसमें से एक जहरीली गैस निकलेगी और फासोगस के दाइरे में कोई जिन्दा नहीं बचेगा और हजारों की तादाद में ये गैस कैपसूल रोजमर्रा की चीजों में छिपा कर लिंदुस्तान के कोने कोने में पहुचा दिये गए है और ये है बैलेस्टिक मिसाइल ट्री एक्स टी चौदा अगस्त की रात को बारा बजने में दस मिनित पर ये बत्या जलेगी और ये मिसाइल राजधानी पर गिरेगी और उसी के साथ ही इस आजाद देश की बरबादी का एक नया दौर शुरू हो जाएगा चारों तरफ कैपसूल्स पटेंगे जहरीली गैस फेलेगी कोरा मच जाएगा हर तरफ लाशे लाशे नजर आएगी और हमारा ये मिशन सफल होते ही बाहर की ताक्ते इस देश पर हमला कर देंगी चारों तरफ बरबादी बरबादी होकी बरबादी समझ गए तुम लोग ज़स्टर और तुम लोग भी समझ गए होंगे मिस्टर पीरेंद्र और धीरेंद्र मैंने कहाता है ये वही दोनों कोकरों ये नहीं इने बंदुके मत दिखाऊ बच्चे डर जाएंगे जाओ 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 तुम लोग जाओ चाम तक तुम्हें हिंदुस्तान के कोने-कोने में पहुँचना है, जाओ आ तु मिस्टर वीरेंद्र और वीरेंद्र तुम लोग समझते थे कि हमें धोका देकर बड़े आसानी से यहां तक पहुँच जाओगे और हमें पता भी नहीं चलेगा और समझते क्यों नहीं क्योंकि तुम्हें बहादुरी और चालाकी के लिए साव में से साव नंबर मिले थे क्यों लेली अब इनकी दगाबाजी और तुम्हारी बेवकूफी के लिए तुम्हें कितने नंबर दिये जाएं इनकी दगाबाजी और मेरी बेवकूफी के लिए आप क्या मुझे नंबर देंगे सर मैंने आज तक किसी की भी पहली गलती और दूसा मजाग माफ नहीं किया तो मैं अपनी पहली गलती कैसे माफ कर सकती हूँ लेली बहुत अच्छी तरह जानती थी कि हमारे यहां गलती करने वालों को क्या सजा दी जाती है इसलिए उसने अत्मात्या कर ली लेकिन मैं तुम दोनों को अत्मात्या भी नहीं करने दूंगा तो कि तुमने गल्टी नहीं, धोका दिया है, धोका, और धोका देनेवालों को, हमारे गार धोकर खा जाया करते है तो फिर आज तक तुमने क्यों क्यों ने खाए, दूनिया के सबसे बड़े धोकेबस तो तो तुम हो मैंने किसी को कभी धोका नहीं दिया इस देश ने मेरा राज छिना है मैं इस देश को छिनना चाता हूँ और सूथ समेद अपना हक वापस लेना कोई धोका नहीं होता और एक सिपाह के लिए देश के दुश्मनों को खतुम करने के लिए दोगा देना दोगा नहीं होता अच्छा सिभाई है तो फिर हम भी देखेंगे कि जिस देश पर हम राज करना चाहते हैं उस देश के बेटों में कितना दम है जाओ और जाकर अपने भारत माता को वह सब कुछ बता दो जो हमने जान बुझकर तुम्हें बताया है जाओ तरवादा खुला है मैं एक बात बताना तो भूली गया ये चार आदम खोर और कोई नहीं बलकि वही शैतान है जुनोंने अपने पाउ तले कुछल कुछल कर तुमारे बहन के पती अरजून सिंग टांगे को मारा था इनी की वज़े से तुमारी बहन फागल हुई है गुडबाई जैचन तुने जिन्दगी में बुरे ही काम किये है लिकिन आज इनकी शक्लें दिखा कर बहुत अच्छा काम किया है मैं कसम खाता हूँ कि आज के बाद टुनी से कर नहीं तुमारी बहुत यज़े जाए कर दो अवाज। आग, आग। कर दो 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 हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ हुआ है हुआ है कर दो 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 झाल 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 तुम मेरी खबर अपनी भारत माता को नहीं दे पाओगे तुम सलिम पूर्थाने तक नहीं पहुच पाओगे तुम्हें वापस आना पड़ेगा तुम्हें वापस आना पड़ेगा तुम्हें वापस आना पूर्थाने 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 झाल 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 जे जुताओागा, जोजएरा जुएाओाओाँ कि कि बुछimet आखबचू बच्छाओाओा कि लाओआाईदा जुताओाँ जुताओाओब अटաगाँ का प्या प्यान का लिए वाधादादा लिए भुर्ण फिए भुरिए यहाधा है करिभा है कि करिणने छुर भर फ्हों यहादा लिए करेण सबस्त एक दोना पोना पोना मोंग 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 दोना पूधिये और तंकिये करदी खबर देखा है हिंदुस्तान के बेटो देखा तुम्हारे तमाचे का जवाब हमने किस धमाके से दिया है देखा अब हम करेंगे साले आज तो अपनी माच का ऐसा नजारा देखेगा जो आज से पहले ना किसी फरिष्टे ने देखा होगा और आज के बाद ना कोई फरिष्टा उसे देख पाएगा यह मेरे साथ जो विदेशी मेमान आये हुए है जानते हो यह कौन है सेंड अप सेंड आप यह वही ब्लैक टावर ग्रूप के खास लोग है जिने गिरबतार करने तुम यहां आये थे यह मेरे मेमान पंदरा अगस को आने वाले थे लेकिन मैंने उन्हें आज ही बुला लिया यह आज रात बारा बजे यहां से रॉकेट छोडेंगे जो हिंदुस्तान के कोने कोने में जाकर गिरेंगे और तुमारी भारत मा की चिथड़े चिथड़े उड़ जाएंगे लाखो करोडों लोक मर जाएंगे तुमारी हिंदुस्तान की आबादी भी थोड़ी बहुत कम हो जाएंगी और फिर इस देश पर हम राज करेंगे हम राज तो तुम तब करोगे राजा जैचंद जब यहां से जिन्दा निकलोगे और यह विदेशी कभूतर भी रॉकेट जब छोड़ेंगे जब यहां से बचकर निकलेंगे आज बारा बज़ने से पहले हम तुम सब की बजा देंगे ओ तुम भी गाना गाओगे देश भक्ति की दुगदुगी बजाओगे दुगदुगी बंदर करें यह हिंदुस्तानी सरकार मुझे क्या मदारी समझती है पि अज़ नचो नचो बंदरो नचो कितने इत्रार है हो हम पर पैट्रोल चेड़े कर अफे को मशाल लगा दो आग हमें लेकन इतना याद रखना दावन की लंका को जलाने के लिए एक हिराम भक्त था लेकिन आज तेरे क्रिया करम के लिए दो दो देश भगता हैं कि मशाल से इसी मशाल से हम तेरी चिता को दाख देंगे भैंक हिम्मत हो तो दूदिये और टंकिये जो शेर पालते हैं न शेर वो बंदरों की घुड़कियों से डरा नहीं करते समझें ही! बंदरों के अार जुड़कियों से विए खाव वा कि लाम गवा कि लिए गालते हैं कर दो कर दो कली के कुद्टे की तरा तुपका बैठीष Mr Bill आँ Mr Might कं च्राकिर भारत मा के पेसे अब तो अपने जितरों की शूरब बहुत निकी, आज रस परी तेरा रस निकालेगी, और तुम्हारे हर सुनका, हिसाब जुकता होगा बहुत निकालेगी, और तुम्हारे हर सुनका, हिसाब जुकता है बहुत निकालेगी, और तुम्हारे हर सुनका, हिसाब जुकता है बहुत निकालेगी, और तुम्हारे हर सुनका, हिसाब निकालेगी, और तुम्हारे हर सुनका, हिसाब जुकता है अगाइट्री आदाब, नहीं से भी आदाब, अगर देख, शायद इसकी आखनी सास के साथ।। तेरे दिल का गुमार भी निकल सके। हो बजज टा मेन का Watts ताइज एयाँ कर तिए गाया गाया टुश्डिया है बाया पाइट िाल पाइट आर रुट पाइट आर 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 बाइया, बाइया, मैं चानती थी, मैं चानती थी, तुम जरूरा भगवान तेरे लाथाक शुक्र है, हमारी बहन की याद दाश वापस आगई दाश तेरी जगा हम पागल होते, तो तेरी ये दुर्दशा तो नहीं देखते किस तरह कुपने बिल्यू की तरह तुझे जिंदी की गुजाना कुणी बाइया, बाइया, इस राक्षस में तुमारी बेहन की क्या आलती हम जानते हैं, लेकिन हमने तेरा बदला ले लिया, गाइतरी, देख उस राक्षस को, देख जंडा उंचार हे हमारा, विजय विश्वति रंगा प्यारा जंडा उंचार हे हमारा, विजय विश्वति रंगा प्यारा सदाशति सरखाने वाला, प्रेम सुधा परताने वाला, वीरों को हरशाने वाला मात्र भूमिका तन मन चारा मात्र भूमिका तन मन सारा जंडा उंचार हे हमारा, विजय विश्वति रंगा प्यारा मात्र भूमिका तन मन चारा इस जंडे के नीचे निर्भाई ले सराज यह अविचल नीश्चै बोलो भारत माता की जड़ पतंत्रता है यह हमारा जंडा उंचार हे हमारा विजय विश्वति रंगा प्यारा जंडा उंचार हे हमारा विजय विश्वति रंगा प्यारा जंडा उंचार हे हमारा विजय विश्वति रंगा